विधायक रामकरण काला, अध्यक्ष शुगर फेड हरियाणा से। तो रामकरण काला जी, आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मंच की तरफ आइए और आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि तालियों के साथ उनका स्वागत करिए। साथ ही इस सेशन में हमारे साथ रहेंगे साहिल सुधा, कार्यकारिणी सदस्य भारतीय जनता पार्टी के। साहिल जी, आपसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मंच की तरफ आइए। इस सेशन को आगे बढ़ाएंगे हमारे senior deputy editor Atul Pratap Singh sir. आपसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मंच की तरफ आइए। Kurukshetra के बारे में और जानेंगे और यहाँ की समस्या, यहाँ पर किए गए कार्य, इन सभी के बारे में विस्तार से इस सेशन में हम चर्चा करेंगे। Over to you Atul ji.
शुक्रिया ममता। तो जैसा India News Haryana का जो मंच यहाँ पर Kurukshetra की नगरी में सजा हुआ है और शुरुआत हमने की और पॉलिटिकल चर्चाएं हुई, कुछ बातें भी ऐसी थी, कुछ नाराजगी भी थी। पक्ष विपक्ष आमने सामने बैठता है और जनता भी जब बैठती है तो कुछ विवाद भी होता है, सवाल भी होते हैं, कुछ सकारात्मक बातें होती हैं, कुछ नकारात्मक होती हैं। इसे हम राजनीति कहते हैं कि राजनीति से इतर जो राजनीति करके जनता की सेवा के भाव से प्रतिनिधि चुने जाते हैं, जब वो शीर्ष पर बैठते हैं तो वो कितना कर पाते हैं अपना वो वादा निभाने का काम जो वो करते हैं जनता के बीच में, या नहीं कर पाते हैं। पूरी चर्चा इसके इर्द गिर्द होती है। लेकिन सिर्फ सत्ता पक्ष से जुड़े लोग अब साथ में बैठे, वो भी तब जब कोई गठबंधन की सरकार चल रही हो, तो वहां पर सवाल ये उठता है कि उनके बीच का तालमेल कितना है। हमारे साथ इस वक्त शाहबाद विधायक रामकरण काला साहब भी हैं और साहिल सुधा हैं जो कि अभी युवा हैं, कार्यकारिणी सदस्य हैं बीजेपी के, विधायक पुत्र भी। लेकिन अब यहां पर प्रश्न सीधा होगा काला साहब आपसे कि जो गठबंधन की सरकार है, आप ले लें, जो गठबंधन की सरकार चल रही है, तालमेल कितना बैठ पा रहा है? क्योंकि विपक्ष बार बार कहता है कि भाई जैसे तैसे चल रहा है, खींचकर आप लोग सिर्फ सत्ता में बने हुए हैं। बोले आप, बोले, आवाज आ रही है।
हेलो हेलो, सबसे पहले तो मैं India News का बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा और साहिल सुधा जी का जो हमारे साथी बीच में यहाँ बैठे, इनका भी धन्यवाद करूंगा बीच में आए। आज हमारी समझौते की सरकार, हमारे डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला जी और सीएम साहब बहुत अच्छी सरकार चला रहे, बहुत तालमेल से चला रहे।
हम्म
एक आपस में तालमेल है जब भी तो सवा चार चार साल निकाल दिए। और जो काम का प्रयास है, जितने डिप्टी सीएम साहब पर जो भी काम जाता है दिन में, हमारे डिप्टी सीएम सेम उसको पूरा करते हैं और उसका निर्णय लेते हैं करवाने का। सीएम साहब के पास से या अपनी तरफ से हमारा कोई भी काम अधूरा नहीं रहा, कोई अधूरा काम भी होगा अगर जनता के, हम उसको भी पूरा कराएंगे, ये मेरा मानना है। हमारे शाहबाद के अंदर जितने मैं काम लिया, अब मैं कहूँगा सबसे पहले तो मैं हमारा कलसानी में छियालीस लाख का हम अस्पताल वहाँ बनाया, हमारा चनाथल में पैंतीस लाख का बनाया, ठोड़ में बना हमारा तिरपन लाख का, और ठोड़ में हमारा तीन करोड़ का स्टेडियम, और पैंतीस करोड़ की हमारी मार्केट इसकी पीडब्ल्यू की सड़क और सत्रह करोड़ की मेरी मार्केट बोर्ड की सड़क जो हमारे टेंडर हो चुके हैं और बिल्कुल सारे ठेकेदार में टेंडर हो गए और जल्दी से काम लगाएंगे।
काला साहब, जब जब आप करोड़ों की गिनती शुरू करते हैं तो एक के बाद एक ताबड़तोड़ आपने कई करोड़ की योजनाओं का यहां पर जिक्र कर दिया, लेकिन विपक्ष क्यों इसको सीधे से खारिज कर देता है?
अब मैं हाँ। मैं कहना चाहूँगा, देखो मैं मैं देखो मैं बताना चाहता हूँ, अब जितना कोई ना कोई झूठ बोलने वास्ते रास्ता तो कोई ना कोई चिया बढ़ने वास्ते।
क्या सिर्फ ये राजनीति की वजह से है या कोई आधार भी होता है? नहीं, लोकतंत्र में झूठ कैसे चल सकता है?
आ, मेरी बात सुनो, देखो आज आज मैं कहना चाहूँगा, आज कोई मेरा काम मेरे शाहबाद के अंदर जो हमारा जो कोरोना काल में जो पहले हमारा कोरोना आ गया था, उसके बाद आंदोलन चला, फिर पानी की मारा मार चली।
जनता के प्लेटफॉर्म पे होता है ना। हम्म
अब भी हमारा जो जितना भी काम अधूरा पड़े, मैं अभी पूरे ठेकेदारों को कह चुका और, और पूरे अधिकारियों को कहते जो मेरे अधिकारी जो मेरे काम पेंडिंग है तो उसको दो महीने के अंदर अंदर मैं पूरे करने नहीं करा मैं उनका जवाब लूँगा उनके पास से। ये मेरा वादा उनके पास से, जो जनता की आवाज़ है मेरे हर छत्तीस ब्यादे की आवाज़ है मेरी, जो मना डिप्टी सीएम से साहब से मांग रखी, हमारे जो चाहे बंद की लाले, चाहे आज हमारे जिम्मेदार किसान की जो हमारा नुकसान है उसकी लाले, हमारी सारी मांगा पूरी है, मैं करवा कर छोड़ूंगा जी।
ठीक है, ठीक है,
मैं जो हमारे जिम्मेदार मजदूर छत्तीस ब्यादी के जो नुकसान, चाहे घर का नुकसान है, चाहे कोई फसल का नुकसान है, जो भरपूर होगा, कोई ऐसी बात नहीं है।
हम्म
जो मेरी हमारे मेरे शाहबाद के अंदर जो पुल है।
ठीक है। साहिल सुधा जो, ठीक है, ठीक है काला साहब, साहिल सुधा, चूंकि एक युवा ने एक नई पार्टी बनाई, परिवार से अलग हटे, जो विघटन हुआ उसके बाद उस युवा के सहयोग से आप लोगों की सरकार बन गई, और चूंकि आप उस पार्टी से ताल्लुक रखते हैं जहां पर कहा जाता है कि हम अनुभव का भी आदर करते हैं और नए युवाओं को जोड़कर उनकी जो आकांक्षाएं हैं या उनका जो विजन है उसको भी जोड़ते हैं, दोनों का तालमेल क्या वाकई वैसे ही चल रहा है जैसे काला साहब कह रहे हैं? क्योंकि फिर से वही सवाल लौट कर आता है। अभी आपने अरोड़ा साहब को सुना, जब आप लोग योजनाओं का जिक्र करते हैं तो कहते हैं कि पिछले आठ नौ साल में हरियाणा में, देश की बात छोड़ दीजिए, हरियाणा में जब आप सत्ता में हैं तो कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जो कि समाज के बीच में कहीं ना कहीं बंटवारे की तरफ इंगित करती हैं। क्या यह सिर्फ राजनीतिक आरोप है? आप लोग इस युवा के तौर पर जब बीच में जाते होगे लोगों के बीच में, तो क्या आप तक सुझाव आता है, क्या जनता आपसे कहती है, एक युवा की खुद की राय क्या होती है?
देखिए, पहले तो मैं आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और जैसा कि आपने कहा, क्योंकि अभी विपक्ष से आए हुए थे और वो बातें, कई बातें उन्होंने कई मुद्दे रखे, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि आज
हम्म
देश के अंदर, हरियाणा के अंदर अगर फैमिली आईडी के ऊपर जितने बीपीएल कार्ड, आयुष्मान कार्ड, अंत्योदय की योजना हर अंतिम व्यक्ति तक, किसी समाज का हो, किसी कहीं किसी भी कोई भी उसकी उम्र हो, कहीं का भी रहने वाला हो, आज वो नौकरी ले सकता है अपने दम के ऊपर। आज अंत्योदय के अंदर अगर एक लाख अस्सी हज़ार से नीचे आपकी इनकम है तो आप हरियाणा के अंदर आपको बीपीएल मिलता है, आपका आयुष्मान मिलता है, आपकी एजुकेशन फ्री है और अब एक लाख से नीचे आपका बिजली का बिल भी मुफ्त है। इस प्रकार की हरियाणा एक हरियाणवी एक का नारा हमारे मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी ने दिया है। पूरे हरियाणा को वो अपना परिवार कहते हैं, उसी उसी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, उसी विचारधारा के साथ आगे बढ़ रहे हैं। आज आप आज बहुत से गांव मेरे यहाँ ऐसे हैं, गांव बारवा के अंदर अनेकों बच्चे ऐसे हैं जो नौकरी पे लगे हैं, जिनके माँ किसी का फादर पहले सब्जी बेचते थे या रेहड़ी चलाते थे। उन बच्चों को, जो बच्चे बीस हज़ार खर्च के एग्ज़ाम के लिए उनको जाना है, खर्चा करना है, उसके लिए भी उनके पास कोई सहायता नहीं है, ऐसे बच्चों को सरकार ने एसडीएम तक की नौकरी दी है। ऐसा पहले किसी सरकार ने हरियाणा के अंदर नहीं करा। ज़रूरतमंद को नौकरी, मेरिट के ऊपर नौकरी आदरणीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी ने दी है।
जब आप नौकरी का जिक्र करते हो, मैंने आपसे पूछा युवाओं का खुद का अपना आकलन क्या होता है, विपक्ष की तरफ से भी होता है, एक पत्रकार के तौर पर हम भी उस पर कई बार चर्चा करते हैं, तब आप गिनती गिनाते हैं, आप कहते हैं कि देखिए पिछले नौ साल में सरकारी नौकरी हमने लाख से इतना ऊपर कर दिया और बाकी हमने प्राइवेट में एडजस्ट कर दिया। विपक्ष कहता है कि फिर आपने वादा क्यों किया था कि हम आएंगे तो सरकारी नौकरी। मैं मानता हूं, एक पत्रकार के तौर पर मानता हूं कि सबको सरकारी नौकरी मिलना संभव नहीं है, लेकिन एक मोटा मोटा फिगर तो है। अलग अलग विभागों में तमाम हड़तालें चल रही हैं और आप कह रहे हैं कि हमारी सरकार के दौर में ये सब कुछ किया जा रहा है। अच्छी बात है, आप कर रहे हैं, आप सरकार में इसीलिए है, लेकिन उन युवाओं का क्या जिन्होंने इतनी पढ़ाई लिखाई की और फिर वो उन नौकरियों के पीछे उनको दौड़ना पड़ता है जिससे कहीं ज्यादा वो काबिल है या काबिल नहीं है वो।
देखिए, ये बात तो आप भी मान रहे हैं कि हमारे यहाँ के युवा बहुत काबिल हैं।
हम्म
बहुत से बच्चे आज एग्ज़ाम देते हैं, मैं भी उनमें से एक युवा हूँ, मैंने भी बीकॉम करी, एमबीए करी, बहुत अनेकों तरीके की पढ़ाई करी। शायद सरकारी एग्ज़ाम जो है वो मैं भी क्लियर नहीं कर सकता। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो सक्षम हैं, बहुत मेरिट जो 99 98 परसेंटाइल वाले बच्चे हैं, उनको आज सरकारी नौकरी मिलती है जिनका हक बनता है। मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करूंगा जिन्होंने हरियाणा कौशल के माध्यम से जो और बच्चे हैं जो सरकारी नौकरी तक नहीं पहुंच सकते, पर वो भी पढ़ाई कर रहे हैं, कोई 60 परसेंट वाला है, कोई 70 परसेंट वाला है, पर वो भी योग्य है, उसको भी ज़रूरत है और वो काम करना चाहता है। तो फैमिली आईडी के आधार पे जिसकी जैसी इनकम है, पहले पचास हज़ार वाले, फिर एक लाख बीस हज़ार वाले, फिर एक लाख अस्सी हज़ार वाले, हर बच्चे को हरियाणा कौशल के अंदर नौकरी देने का काम सरकार कर रही है। आज
ठीक है काला साहब, अब यहाँ पर राजनीतिक प्रश्न आ जाता है। जब आप दोनों ही सत्ता पक्ष से जुड़े हों तो आप तारीफ ही करेंगे, स्वाभाविक होता है, कोई बुराई तो नहीं कर सकता है।
लेकिन चुनौती कितनी आपको खुद दिखाई दे रही है, खुद अपने लिए, सरकार के लिए? क्योंकि लोकतंत्र में देखिए एक बहुत अच्छी बात कही गई है कि जनता का मिजाज कब बदल जाता है पता नहीं चलता और कई बार अंडरवेव होती है। इस बार आप लोग को लगता है कि हाँ, आम चुनाव और विधानसभा चुनाव दोनों हरियाणा के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, उसमें आपकी पार्टी की, आपके नेता की कितनी बड़ी भूमिका आप देखते हैं?
तो देखो, मैं डिप्टी सीएम साहब ने जो युवा के लिए पचहत्तर परसेंट नौकरी का जो वादा करा था उसने पूरा करा।
हम्म।
उसने और पचहत्तर परसेंट हमारी जो युवा की मांग थी पचहत्तर परसेंट या फैक्ट्री में या सरकारी कहीं भी हो, चाहे पोर्ट के माध्यम से वो मिलेगी। अब रही बात इलेक्शन की, तो इलेक्शन कैसे उन्होंने लड़ना, डिप्टी सीएम साहब ना जैसे हमारे जो देश का रखा हम उसके पालन करेंगे उसके देश का। तो हम तो डिप्टी सीएम साहब या इकट्ठा लड़ाएं या अलग लड़ें वो उनके ऊपर डिपेंड है। हमारे ऊपर हम नहीं उसको कुछ कहेंगे, हमारे डिप्टी सीएम पार्टी से।
एक विधायक के तौर पे आप अपने आप पे तो डिपेंडेंट होंगे ना, डिप्टी सीएम के तो ठीक बात है, लेकिन आपके अपने काम पर आपको लगता होगा कि हाँ मैं इस बार भी दावा कर सकता हूं।
देखो देखो मैं तो दवा जनता को पर मेरी तो छत्तीस बिरादरी हमारे साथ है। जब जैसे मेरे को हमारे तो लड़ाने वाली जनता है, मैं पार्टी के साथ लड़ूंगा और पार्टी के साथ मैं कहूँगा। जनता के साथ मेरी छत्तीस बिरादरी का इलेक्शन है, मेरा तो मेरे कल्ले का इलेक्शन ही डिप्टी सीएम ऊपर से आदेश जैसे देगा मैं उसके साथ लड़ूंगा।
ठीक बात है। अब जरा कुरुक्षेत्र की दशा और दिशा पर भी कुछ चर्चा कर लेते हैं। कुरुक्षेत्र का जब जिक्र आता है तो इतिहास बहुत पुराना है, बहुत सारी चीजें लोगों के जहन में आ जाती हैं, देश दुनिया से लोग यहाँ पर आते हैं, एक धर्म नगरी के तौर पर उसकी पहचान उभर कर जहन में आती है। लेकिन जब हम कुरुक्षेत्र के अंदर आते हैं, चाहे वो आपका क्षेत्र हो या बाकी अन्य इस लोकसभा के अंदर तमाम जो क्षेत्र हैं, वहां पर बरसात अभी दो तीन दिन पहले बारिश के बाद जो हालात दिखाई दिए थे, ये ऐसी छोटी-छोटी चीजें हैं जो कि वो धर्म पे, कर्म पे बड़ी-बड़ी बातें या बड़ी-बड़ी वो जो योजनाएं होती हैं उन पर हावी हो जाती हैं। क्यों आखिर ये तस्वीर आप लोगों की इतनी मजबूत सरकार में भी, चूंकि आपकी तो पहली पारी है, लेकिन बीजेपी के साथ अगर आपको जोड़ा जाएगा तो आपको भी माना जाएगा कि भाई आप सरकार का हिस्सा है तो नौ साल आपके भी मान लिया। ये छोटी-छोटी जरूरतें भी अगर पूरी नहीं हो पा रही हैं, इसमें कोई मूल चूल परिवर्तन नहीं दिख रहा, तो इसका कोई कारण होगा ना?
देखो, मैं कहना चाहूँगा हमारे कुरुक्षेत्र की जो धरती है, यहाँ तो कृष्ण लड़ाई लड़ी, वह मतलब अपना पता है यहाँ का जो इतिहास है, यहाँ बाहर से बहुत दूर दूर से दुनिया मानते हैं।
हम्म
एक कुरुक्षेत्र का पूरे वर्ल्ड में इतिहास है भी कुरुक्षेत्र के भूमि एक पवित्र भूमि है जो जहाँ कृष्ण पांडव की लड़ाई हुई, यहीं से जो चला था, यही ये हमेशा हमारा कुरुक्षेत्र का नाम मशहूर रहेगा। और बिल्कुल ये जी, जी ठीक है आपकी बात भी, हमारे जो समझौते की हमारी आपकी सरकार है, जैसे हमारे वो लड़ना चाहेंगे तो उनकी उनके ऊपर डिपेंड है।
हम्म नहीं, कृष्ण ने तो लड़ाई लड़ी समझ में आता है, जो जनता लड़ रही है उसका क्या?
उसका जनता का देखो, हमारे को तो हम तो जनता जो आपको तो उनकी बात है, पार्टी के ऊपर बात है, हम तो अपने नेता के ऊपर बात रखते हैं, हम डिप्टी सीएम के ऊपर बात रखते हैं।
हम्म
जैसे आओ देश देगा मैं उससे देश पे चलूँगा।
ठीक बात है।
साहिल, अब डिप्टी सीएम का जो आदेश होगा, जेजेपी के विधायक, जेजेपी के जो भी लोग हैं वो उसी को फॉलो करेंगे। हर पार्टी ऐसा करती है, अनुशासन होना भी चाहिए। लेकिन आप लोगों के लिए क्या दिशा निर्देश है? कार्यकारिणी सदस्य आप बनाए गए हैं, तमाम जो संगठन को मजबूत करने की कवायद है वो बीजेपी तो लगातार करती रहती है और आप लोगों पर आरोप भी लगता है कि तीन सौ पैंसठ दिन आप लोग चुनावी मोड में रहते हैं। लेकिन आम आदमी पार्टी भी एंट्री मार चुकी है, वो कह रही है कि हमारा संगठन बहुत तेज गति से बढ़ने वाला सबसे बड़ा संगठन होगा। कांग्रेस कह रही है कि हमारे बीच में कोई टूट नहीं है और हमारा संगठन पुराना था, हम फिर से संगठित कर रहे हैं। और इनेलो भी अपने आप को मजबूत करने में लगी है। युवाओं के बीच में इस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा जो खुद आप साहिल समझ पाते होंगे कि हाँ ये ऐसा मुद्दा है जो कि सरकार की उपलब्धि के तौर पर हम गिन सकते हैं या फिर सरकार के अगेंस्ट ये मुद्दा जा सकता है और इसी के इर्द गिर्द चुनाव होगा।
देखिए, सबसे पहले तो एक बात कहूँगा कि भाजपा का हर कार्यकर्ता त्याग, तपस्या और बलिदान के लिए 24 घंटे तैयार रहता है।
हम्म।
ना तो हम कभी मस्त होते हैं, ना कभी प्रस्त होते हैं। अगर पन्ना प्रमुख की रचना किसी पार्टी ने करी है तो भारतीय जनता पार्टी, और इससे ऊपर कोई पार्टी नहीं है।
हम्म।
बहुत सारे ऐसे, बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जो ये पूछते हैं, जिनका आपने पार्टियों का नाम लिया, वो हमसे ये पूछते हैं कि भाई साहब ये पन्ना प्रमुख है क्या?
हम्म।
तो अभी तो उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या चीज़ है। और हमारी जो रचना है उसकी, वो बहुत अंत्योदय तक, नीचे तक हम लोग जा चुके हैं। हर 60 वोट के ऊपर हमने एक आदमी को लगा दिया है। हम निरंतर प्रयास कर रहे हैं, पूरे देश के अंदर उसके ऊपर काम कर रहे हैं। उन्हीं के माध्यम से हमारे तक समस्याएं पहुंचती हैं, हमारे संज्ञान में चीज़ें आती हैं और उसके ऊपर हम समाधान करते हैं। एक बात।
हम्म।
दूसरा, आपने अभी पूछा विधायक जी से कि Kurukshetra के बारे में, तो मैं Kurukshetra के बारे में आपको एक बात कह दूं कि कैंसर जो होता है उसको, उसका जो ट्रीटमेंट होता है, कीमो दे दे के, कीमो दे दे के, उसमें 10 से 15 साल आराम से लग जाते हैं। Kurukshetra के अंदर इतनी दुर्गति थी 2014 से पहले, जो भी आपसे पूर्व यहाँ पर बैठे थे, आपसे पहले जो वो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे, कभी बाथरूम भी नहीं बनाए उन्होंने पिपली बस स्टैंड के ऊपर, Kurukshetra बस स्टैंड के ऊपर। वो बस स्टैंड पे बाथरूम भी 2014 के बाद आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने और विधायक जी ने बनाए। वो बातें करते हैं बड़ी बड़ी, इतना बेसिक, सड़क बिजली पानी देंगे, सड़क बिजली पानी देंगे। मैं आपको खुद साथ चल के दिखा सकता हूँ, अनेकों डेरे गांव के, अनेकों जगह पे शहर में सीवरेज पानी उन्होंने कभी नहीं पहुंचाया। उन्होंने अपने 25 साल के कार्यकाल में आज तक सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट Kurukshetra के अंदर, थानेसर के अंदर एक भी नहीं लगाया। दोनों के तीनों सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट हुड्डा के अंदर, खेड़ी मारकंडा के अंदर और नक्कातारी के अंदर, दोनों सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट बीजेपी के राज में लगे हैं। उन्होंने कोई काम नहीं करा। उसी के साथ आज पिपली रोड देखिए, ढांड रोड देखिए, ज्योतिसर देखिए, आपकी रेलवे, जहाँ उनका घर है अरोड़ा जी का, रेलवे रोड, शाम को घूमते होंगे तो उनको सड़क पे जाके लगता तो होगा कि काश मैंने भी ऐसा कुछ किया होता। शहर नहीं, स्विमिंग पूल हमें दिया है, हम दिन रात उसको कीमो दे दे के दे दे के उसको ठीक कर रहे हैं। और 8 साल से मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, 8 साल से एक दिन भी ऐसा नहीं होगा थानेसर के अंदर काम ना हो रहा हो।
एक बात और, 2019 के अंदर विधायक जी ने, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने घोषणा करी कि हम एलिवेटेड ट्रैक बनाएंगे। पांचों फाटक जो है शहर को, जो शहर को डिवाइड करता है, भारत पाकिस्तान जो हमारा बना रखा है, इसको हम खत्म करेंगे, इसको एक करेंगे। आपके सामने दो सौ अट्ठावन करोड़ का एलिवेटेड ट्रैक आपके सामने तैयार होने जा रहा है। तो किसको क्या, वो विकास कैसे देखना चाहते हैं? उनको चश्मा उतारना पड़ेगा, चश्मा उतार के देखना पड़ेगा। और वो जो बार बार कह रहे थे ना भाखड़ा से पानी आता है, सर ओपन रजवाए से पानी आता था जिसके अंदर डंगर नहाते थे, लोग नहाते थे, धोबी घाट थे, तब जाके वो पानी ब्रह्म सरोवर में आता था उनके राज में। आज अंडरग्राउंड पाइपलाइन से भाखड़ा से पानी आता है और पानी जाता है। यहाँ पे बहुत से लोग आए हुए हैं जिनके गांव के अंदर से वो पाइपलाइन होके गुजर के जा रही है। ये लोग प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है, यहाँ बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं जिन्होंने वो काम होते देखा है, उनके गांव के बीच में से होकर गया है।
यानी मोटा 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 मैं ये मुद्दा मानूं कि जो मेरा मूल प्रश्न था कि युवाओं के बीच में ऐसा क्या होगा जो कि आप समझते हैं कि हाँ इसके आधार पर आपकी सरकार फिर से बनेगी या सहयोग से बन जाएगी। क्या ये काम है जिन कामों को आपने गिनाया कि उन्होंने नहीं किया, हमने पिछले आठ साल नौ साल में किया और यही काम हमारी उपलब्धि है?
देखिए, जिस प्रकार के ये बयान उन्होंने कहा कांग्रेस के अंदर कोई गुटबाजी नहीं है, और जिस प्रकार कांग्रेस के बयान आ रहे हैं कि हमें सरकार में लाओ हम मेरिट तोड़ देंगे, हरियाणा कौशल तोड़ देंगे, इस प्रकार के बयान इनके नेता जगह जगह आपको हरियाणा में देखते मिल जाएंगे। क्या ये जो युवा जो बैठे हैं, जो मेरिट के हकदार हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, क्या ये उनको माफ़ करेंगे? इस प्रकार के बयान अगर वो दे रहे हैं कि हमारे को लेकर आओ सरकार के अंदर, हम ये सब काम खत्म कर देंगे, तो ये तो खिलवाड़ कर रहे हैं लोगों के साथ, युवाओं के साथ। युवा को आगे बढ़ना नहीं देना चाहते।
नहीं तो ये बात युवाओं को समझ में आती है, आपको लगता है?
बिल्कुल आती है समझ में।
क्या कहते हैं?
आप, आप, आपको मैं ऐसे ही कई युवाओं से बुला सकता हूँ जो युवा जीवन में भी नहीं सोच सकता कि मेरे को सरकारी नौकरी मिल जाएगी।
एक बड़ा दिलचस्प है, जब आपने कहा ना कि वो कहते हैं कि हम आएंगे तो मीटर तोड़ देंगे, तो मुझे याद आता है कि हाँ मीटर तोड़ने की बात कांग्रेस की तरफ से, इनेलो की तरफ से कही गई, पोर्टल खत्म करने की बात कांग्रेस की तरफ से कही गई, मेरिट खत्म करने की बात दोनों पार्टियों की तरफ से कही गई। ये जो तोड़ने वाली राजनीति है ये दोनों तरफ दिखाई देती है। आप लोगों पर आरोप लगता है कि आप पूरे प्रदेश और देश को तोड़ के राजनीति करते हो, और उनके ऊपर आप आरोप लगाते हो कि ये योजनाओं को तोड़ने का काम करते हैं, इसके आधार पर ही जीत जाएंगे। इन दोनों के बीच में फिर उलझ जाता है मामला कि आखिर किस तरफ देखें।
देखिए, विपक्ष का काम है आरोप लगाना, विपक्ष आरोप लगाता है। मुझे आप एक बात बताइए, विभाजन किसने कराया? क्या किसी का मत लिया गया उसके अंदर? थोपा गया पूरे देश, पूरे देश को बांटने का काम जिस पार्टी ने करा हो, देश का विभाजन करने का काम जिस पार्टी ने करा हो, और वो तोड़ने की बात करे तो ये तो मजाक की बात है।
मजाक करते करते उन्होंने कई साल सत्ता चलाई, जनता ने चुना था भाई, ऐसे कैसे हो सकता है कि वो सिर्फ मजाक में चुन लिए गए हों?
अब आप, आपको याद होगा अटल बिहारी वाजपेयी जी ने क्या कहा था कि आज एक वोट की वजह से मुझे जाना पड़ रहा है, पर एक दिन ये जनता जानेगी सच्चाई को।
हम्म
सच को फैलने में समय लगता है, झूठ जल्दी फैलता है।
चलिए, अब ये तो जनता को ही तय करना है कि सच को फैलने में कितना समय लगना चाहिए और झूठ को फैलने में कितना समय लगना चाहिए। काला साहब, अब आपके यहाँ प्रश्न ये है कि आपकी पार्टी का उदय होता है और फिर उसके बाद आप लोग सीधे सत्ता में चले आते हैं। अब जमीन पर जब उस चर्चा को हम सुनते हैं, देखते हैं, करते हैं, तो कई बार तारीफ भी होती है दुष्यंत चौटाला की, इसमें कोई शक नहीं है। आप लोग भी अपने क्षेत्र में काम करते हैं, आपकी भी तारीफ होनी चाहिए अगर आप अच्छा काम करते हैं तो। लेकिन दूसरा सबसे बड़ा प्रश्न वहां पर आपके सामने खड़ा यह होता है कि बड़ी चुनौती आप लोगों ने खुद के लिए खड़ी कर ली है कि आप नई पार्टी बनाकर सीधे सत्ता में आते हैं, उस पोजीशन तक आपके नेता पहुंच जाते हैं। अब उनके एम्बिशन या तो बढ़ गए होंगे या उनके लिए चुनौती बढ़ गई होगी। उनको उस चुनौती को खत्म करने के लिए आप लोगों की जरूरत है। वो कह रहे हैं कि हरियाणा से निकलकर मैं राजस्थान जा रहा हूं, देवीलाल जी अगर वहां से लड़ सकते थे या उन लोगों ने उस दौर में वहां पर राजनीति की, तो इस दौर में ये युवा वहां से राजनीति करेगा। हरियाणा की चुनौतियां कम थी कि राजस्थान तक पहुंच गए।
देखो, मैं कहना चाहूँगा हमारे डिप्टी सीएम है, उसमें बहुत लंबी राजनीति करनी है। ये राष्ट्रीय पार्टी ऐसे नहीं बनती। राष्ट्रीय पार्टी जब हम सारे स्टेट में इलेक्शन लड़ेंगे जब भी राष्ट्रीय पार्टी बनती।
हम्म
हमने इलेक्शन लड़ना हमारा जरूरी है। वहाँ से हमारे डिप्टी सीएम हमारे जो चौधरी देवीलाल से उन्हें वहाँ से इलेक्शन भी लड़ा, जीते भी, और वहाँ नाम भी है देवीलाल परिवार का।
हम्म
और हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय चौटाला जी का बहुत बहुत जिले ऐसे हैं जो उनके बहुत पुराने मित्र हैं, उनको चाहते हैं भी यहाँ से इलेक्शन लड़े, और आप यहाँ से भी हम आपने जिता कर भेजेंगे अभी आप राष्ट्रीय पार्टी में।
हम्म नहीं नहीं, मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है, किसी को आपत्ति नहीं है। आप हरियाणा और राजस्थान में लड़िए, आप जाकर कहीं और भी चुनाव लड़िए किसी प्रदेश में, उसमें आपत्ति नहीं है। आप राष्ट्रीय दल बन जाइए, अच्छी बात है। मैं जानना चाह रहा था, क्या हरियाणा पूरा कवर हो गया था?
देखो हरियाणा
यहां यहां पर आप इकलौते ऐसे बन गए थे कि हां अपने दम पर पूरा हरियाणा आप निकाल लेंगे?
आप देखो ना, थोड़े ही टाइम में अब डिप्टी सीएम को थोड़ा टाइम मिला और थोड़े टाइम में उन्होंने दस सीटां लिया, थोड़ा एक साल पहले मिल जाता पूरी पूरी क्लियर सरकार लेंदा।
हम्म फिर बीजेपी कहां जाएगी?
देखो तो अपने अपने क्षेत्र है, उनका अपने भाग उनके भी है, तो नहीं देखो तो, तो पहले की बात है।
चैलेंज है, इसको इसको आप ध्यान में रखिए। वो कह रहे हैं कि जो है अभी हमने पहली बार में तो दस सीटें ले ली हैं, उसके बाद हमारा दायरा बढ़ सकता है, तो आपस में भी जो है ऐसा नहीं है कि चुनौती नहीं है।
आप अब वो तो ऐसे नहीं, ऐसे मैं बताता हूँ बात, तो पहली बात है, आप पहली बात का मेरे को जाना, वो मैं नहीं उड़ सकता, मैंने पहले बात कही, मैं ऐसे नहीं उलझूंगा।
हाँ
आप भी आप, आपकी बात तो आपके उनके उनकी जो उन्होंने करना डिप्टी सीएम ना सीएम साहब ने करेंगे।
हम्म
मैं पिछली बात पूछी आपने, पिछली बात बता रहे इतनी जल्दी क्यों पार्टी आई, ऐसे क्यों है, मैंने पिछली बात का जवाब दिया भी डिप्टी सीएम ना थोड़े टाइम में इतनी सीटें ली तो वो बहुत बड़ी अच्छी बात कही।
हम्म
तो आगे आने टाइम में जो आ, हमारा जो भी बात हमारे डिप्टी सीएम साहब सीएम साहब जो करना उन्होंने करना, हमारे तो उनके साथ में, और हमारी छत्तीस ब्यादी मेरे साथ है, जनता के साथ हूँ, जैसे जनता कहा मैं उसके साथ रहूँगा।
और जनता ने मान लीजिए कांग्रेस को चुन लिया तो किसके साथ?
देखो ऐसे मैं बताता हूँ बात, अब जनता की तो सबकी आवाज़ होती है, कोई किसी कैसी आवाज़ है, किसी कैसी आवाज़ है।
नहीं तो मतलब गुंजाइश है ना, देखिए लोकतंत्र में चलता है सब।
देखो मैं बताता हूँ, देखो लोकतंत्र में ऐसा नहीं चलता। हमारा जो डिप्टी सीएम है, हमारे जब तक हमारे उसके साथ तालमेल हम किसी को पार्टी को नहीं देखेंगे।
साहिल, अब जो एक प्रश्न यहां से उठा था, हालांकि उन्होंने बहुत इसको मजाकिया लहजे में कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन राजनीति में सब कुछ होता है। क्या इंटरनली आप लोगों को, युवाओं को ये निर्देशित कहीं से किया गया है? क्योंकि कुछ चर्चाएं ऐसी मार्केट में थीं जो हम पत्रकारों तक भी पहुंचती हैं कि अभी इस बार की जो लड़ाई है वो सिर्फ विपक्ष से नहीं है, बल्कि हो सकता है कि आपस में भी कुछ गड़बड़ी हो। जैसे तैसे आप लोगों ने पांच खींचा है, हालांकि आप बार बार कहते हैं और ये दिखाई देता है दोनों ही नेताओं के, वो चाहे मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी हों या फिर दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम हो, वो जब भी किसी मंच पर आते हैं तो कहते हैं कि अफवाहें हैं, अफवाहें फैलाने का काम विपक्ष करता है, हम पहले दिन से साथ थे और तब तक साथ रहेंगे जब तक ये सरकार चल रही है, फिर जनता के बीच में जाएंगे चुनाव में। लेकिन कहीं कुछ है क्या सुगबुगाहट?
देखिए, मैं वही फिर भी बात पे आऊँगा। और पार्टियां और हमारी पार्टी में जो एक डिफरेंस है वो विचारधारा का फ़र्क है।
हम्म
यहाँ हम लोग विचारधारा से चलते हैं, जो हमारा संगठन फैसला करता है उसके साथ सभी कार्यकर्ता उसके लिए काम करते हैं। कांग्रेस की तरह ऐसा नहीं कि उसको नमस्ते करी तो वो नाराज़ हो गया। अभी आप देख सकते हैं पिछले दिनों हरियाणा के अंदर हर ज़िले के अंदर किस प्रकार लड़ाई चल रही है। किसी के किसी ने होर्डिंग लगाया है तो किसी नेता की फ़ोटो नहीं है, किसी ने लगाया तो किसी की नहीं है। ऐसा कोई काम नहीं है। संगठन जो फैसला लेता है, हमारा केंद्र के अंदर जो संगठन फैसला करेगा वैसे ही आगे बढ़ेगा। आज हम साथ में हैं और कुरुक्षेत्र को, थानेसर को, हरियाणा के अंदर हर प्रकार से तालमेल बना के काम करने का काम कर रहे हैं।
हम्म
आपके माध्यम से मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा, विपक्ष का काम होता है कि वो मुद्दे उठाए, अपोज करे, हमें अपोज करे, हमें समझ में आता है। कुरुक्षेत्र के अंदर सरकार बहुत कोशिश कर रही है गीता जयंती के माध्यम से लोगों को लाने की। यहाँ पे ताऊ आपका तिरुपति बालाजी मंदिर आया है, अक्षरधाम आया है, इस्कॉन आ गया है, ज्योतिसर के अंदर ढाई सौ करोड़ रुपए की लागत से पूरा थीम पार्क बन रहा है।
हम्म
कुरुक्षेत्र को जो एक तीर्थस्थली के रूप में आगे लेके जाने का काम सरकार कर रही है, उसके अंदर हम सभी को आहुति डालनी चाहिए, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का है।
बिल्कुल।
तो मैं विपक्ष से यही आग्रह करूंगा कि आपको कोई विद्रोह करना है हमसे विद्रोह करें, पर कुरुक्षेत्र की छवि को, कुरुक्षेत्र का विरोध ना करें।
हम्म
कुरुक्षेत्र के प्रगति के अंदर अगर आपके पास कोई सुझाव है, कोई सलाह है, क्योंकि हम जानते हैं कि 20 साल 25 साल विजन नहीं था उनके पास। आप ज़्यादा लंबे में नहीं जाइए तो हमारे यहाँ द्रोणाचार्य स्टेडियम है कुरुक्षेत्र के अंदर। यहाँ बहुत से लोग जानते हैं कि शाम को वहाँ पर आज पाँच से छः हज़ार आदमी घूमता है। उस छोटे से स्टेडियम के अंदर मैं किसी, किसी ने नहीं सोचा कि उसके अंदर हम थोड़ा सा लोगों के घूमने लायक काम कर दें।
बीस साल पच्चीस साल इस शहर के ऊपर राज करने के बाद, और यहाँ बहुत से कुरुक्षेत्र के लोग हैं, मैं एक छोटी सी बात कहूँगा, मात्र दो लाख रुपए, मात्र दो लाख रुपए का काम था पुराने बस स्टैंड के ऊपर स्लिप रोड बनाना, एक छोटी सी स्लिप रोड बनाई थी खाली, और थर्टी फोर्टी परसेंट वहाँ पर ट्रैफिक का समाधान हो गया।
हम्म
तो विजन के साथ आप काम करो, पैसे हर चीज़ नहीं होती है, ठीक है, ग्रांट आती हैं, लगती हैं। आप, आपके, आप, आपके पास अभी डिमांड सौ करोड़ की है, आपके पास गलियां हैं, शहर की सड़कें हैं, अनेकों काम है, सीवरेज, पानी, ट्यूबवेल, बहुत से काम होते हैं। सौ करोड़ के काम है तो सौ करोड़ आपको नहीं मिलेगा। वहाँ पे नब्बे विधानसभा है, हर जगह बांट के मिलता है हर विधायक को। रामकरण काला जी अपने शाहबाद के लिए मांगते हैं, हम अपने थानेसर के लिए मांगते हैं, हर एक को धीरे धीरे करके मिलता है। पर आज कुरुक्षेत्र के अंदर आठ नौ साल से लगातार काम हो रहा है, कुरुक्षेत्र आगे जा रहा है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां, जैसे अभी उन्होंने कहा कि यहाँ पे दीनदयाल गोदरेज जैसी बड़ी कंपनियां जो हैं वो कुरुक्षेत्र की तरफ देख रही हैं। नए नए लोग, नई नई और बड़ी बड़ी कंपनियां कुरुक्षेत्र आ रही हैं। इसका मतलब कि कुरुक्षेत्र जो है वो बहुत ज़्यादा प्रगति के ऊपर है। पिछले आठ नौ साल के अंदर उसने अपना जो नाम है, विश्व के अंदर जो उसका नाम होना चाहिए, वो नाम दो हज़ार चौदह के बाद चालू हुआ है। आज हम ब्रह्म सरोवर की बात करते हैं, वो पानी की, दो हज़ार चौदह से पहले ब्रह्म सरोवर तक जीटी रोड से आने का रास्ता भी नहीं था। इतने बुरे हालात कर रखे थे उन्होंने कि आप आ भी नहीं सकते थे। जहाँ बैठे हैं, जिस जगह पर यहाँ इंटरव्यू ये हो रहा है, इस जगह तक आने के लिए बड़ी दिक्कत थी। ये पूरी सड़क जो है अड़तीस करोड़ रुपए की लागत से तीन साल लगा के बनाई गई। तो इन्होंने शहर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब कर रखे थे, सिर्फ इसलिए कि उनके पास विजन ही नहीं है, उन्हें मालूम ही नहीं था, या उनके पास ऐसे कार्यकर्ता नहीं है जिनसे वो सुझाव ले सकें जो प्रगति की बात करें।
हम्म
सिर्फ झगड़े करने के काम। आप बात बताइए, अरोड़ा जी सारी उम्र I N L D में रहे, प्रदेश अध्यक्ष रहे, सारी उम्र रहे, क्या दबंगियत उन्होंने करी, उनके कार्यकर्ताओं ने करी, हमारा शहर अच्छे से जानता है।
ठीक है।
उनके साथ जो लोग अब कांग्रेस के अंदर कन्वर्ट हो गए हैं, काफ़ी लोग अभी यहाँ पर आए थे। मैं कहना चाहता हूँ कि आप हमारा विद्रोह करें, मैं समझता हूँ इस चेहरे का, सुधा जी का विरोध करें, आप कुरुक्षेत्र का कुरुक्षेत्र के बारे में क्यों गलत बोलते हैं? कुरुक्षेत्र के अंदर तो आपको भी गीता जयंती के अंदर सहयोग करना चाहिए, आपको कुरुक्षेत्र को आगे लेके जाने के लिए सहयोग करना चाहिए। आपके सब पास समय था, आपके पास विजन नहीं था, कोई बात नहीं, अगर कोई पार्टी काम कर रही है शहर को आगे लेके जाने के लिए तो उसका सपोर्ट करना चाहिए, अच्छे कामों के अंदर योगदान देना चाहिए।
अच्छा, आप समय की थोड़ी पाबंदी है, एक छोटा सवाल आपसे, उसके बाद काला साहब के पास जाऊंगा। मेरा प्रश्न सिर्फ इतना है कि विधानसभा में क्या देखते हैं, कितनी सीटें, लोकसभा में, चूंकि लोकसभा पहले है तो संदेश वहीं से जाएगा और उसका असर भी कहीं ना कहीं विधानसभा की सीट पर आएगा। क्या लग रहा है हरियाणा में? कुरुक्षेत्र की सिर्फ बात नहीं कर रहा हूं, पूरे हरियाणा की बात कर रहा हूं।
पूरे देश के अंदर दो हज़ार ग्यारह के अंदर जिस व्यक्ति ने जनगणना का सर्वे करा होगा उसने भी कभी कल्पना नहीं करी होगी कि दो हज़ार अठारह के अंदर आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आएंगे और आयुष्मान के नाम से पाँच पाँच लाख का बीमा जो है लोगों का मुफ्त कर देंगे। ऐसी कभी किसी ने कल्पना भी नहीं करी होगी। आज आप किसी भी गांव के अंदर जाकर पूछ सकते हैं, हर हर घर के अंदर आयुष्मान का लोग लाभ उठा रहे हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर मकान बन रहे हैं।
नहीं तो मोदी जी का ही सहारा है या फिर
मुफ्त। आपने के, आपने केंद्र का पूछा, दस सीटें आपने पूछी मेरे से, पहले तो दस सीटों का जवाब दे देता हूं कि दस में से दस की सीट आएंगी, आप लिख के ले, दस की दस आएंगी।
मैंने केंद्र और प्रदेश दोनों का पूछा। हाँ, दस की दस, जेजेपी को एक भी नहीं मिलेगी।
देखिए अगर आपने बोला साथ चुनाव लड़ेंगे, आपने, आपने तो कहा है साथ में चुनाव लड़ेंगे, तो कुछ चीज़ें हमारे अधिकार क्षेत्र से ऊपर है, संगठन जैसा फैसला करेगा वो हमें मान्य है।
अच्छा, साथ में मुझे नहीं पता ना आप लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे। ठीक है, विधानसभा,
जी, विधानसभा के अंदर जो आज की डेट में Kurukshetra के अंदर मैं अपनी थानेसर विधानसभा की बात कर सकता हूँ।
हाँ, हम्म,
आज हमारी थानेसर विधानसभा के अंदर आप भी जाकर देख सकते हैं, वो काम हो रहे हैं जो कभी नहीं हुए।
मतलब दस इनको दे के बाकी सब आप समेट लेंगे, आप ये करें विधानसभा में।
देखिए, जो संगठन फैसला करेगा, जेजेपी क्या सीटों पे लड़ेगी, बीजेपी।
ठीक है काला साहब, बहुत जल्दी से फाइनल कमेंट ही कि अब आप लोगों को चुनाव में जाने का वक्त आ गया है और फिर से वही प्रश्न है कि आप अपने नेता के भरोसे रहते हैं और नेता के नेतृत्व का सहारा आप लेते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, वो हर पार्टी का एक अपना कार्यक्षेत्र होता है और होना भी चाहिए। लेकिन व्यक्तिगत तौर पर मैं चाहूंगा Kurukshetra में जिस जगह से आप आते हैं, आप खुद अपना आकलन क्या करेंगे, ईमानदार जवाब।
देखो, हमारी जनता जो मेरी शाहबाद की छत्तीस बिरादरी है, वो तो कहती है भी हमारे को तो ऐसा विधायक चाहिए जो चौबीस घंटे हमारे बीच में है और चौबीस घंटे बीच में रहता है।
हम्म
मैं उनके बीच में रहता हूँ। हमारे डिप्टी सीएम ना बहुत लंबा चल रहा हूँ, ना अभी डिप्टी सीएम क्या का पालना करिए, मैं उसके अपनी शाहबाद हल्के को बहुत जनता को मानता हूँ और भी डिप्टी सीएम को मानता है।
हम्म
बाकी, आ, बाकी हरियाणा सारा देखता है, मैं अपनी सीट के मा-, मालिक।
चलिए, अच्छी बात है, कम से कम कोई भी प्रतिनिधि अगर ये कहते हैं कि जनता के बीच में रहने का काम जिम्मा जनता ने हमें सौंपा है और वो काम हम पूरी ईमानदारी से कर रहे हैं और फिर जनता पर ही छोड़ते हैं कि अब आगे चुनाव जो होगा उसमें उनका खुद का चुनाव क्या होगा, किसके लिए। तो ये एक ईमानदार शख्सियत हो सकती है या फिर ईमानदार जवाब हो सकता है। और एक युवा के तौर पर साहिल ने बताया कि उस पार्टी के सदस्य हैं जहां पर तीन सौ पैंसठ दिन चुनावी मोड में होने का आरोप तो लगता है, लेकिन इनके जोश में कमी नहीं आती है। लेकिन फिर भी चुनौती है, वो खुद भी स्वीकारते हैं। उस चुनौती को चाहे वो राजनीतिक भ्रम वाली हो या फिर जमीन की हकीकत वाली हो, उससे निपटने का काम इन लोगों को करना है। दोनों ही पार्टियां तैयार हैं जो कि सत्ता में हैं, वो कहती हैं कि फिर से हम सत्ता में आएंगे, लेकिन विपक्ष कहता है कि ऐसे नहीं होगा, इस बार परिवर्तन बड़ा होगा। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, जल्द आएंगे।
Associate sponsor Nutrilite, helping people live better, healthier lives. Rummy culture, champions का culture. Education partner three C Chaitanya Kurukshetra. Health partner Saraswati Mission Hospital Pehowa Kurukshetra. Partner Sensons Paper Industries Private Limited. Right Group Education Private Limited. Venue partner Geeta Gyan Sansthanam.